वीकेंड पर एक ही बिल्डिंग में काम करने वाली कोब वरकर्स एक लिफ में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो तीन दीन तक कोई भी आने ने वाला था कहानी में ट्विस्ट दब आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजे अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी में ग्यारेक्टर जैनिफर को आफिस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी वो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाजिस उन्हों ने ब्रेक अप कर लिया था पर विकेंड़ पर जाकर वो उसे सप्राइस करने वाली थी इसके बारे में वो एक इमेल लिखती है बर इसे सेंड नहीं करती है क्योंकि ये एक सप्राइस था निक्सिन में हम हमारा और एक मैन क्यारेक्टर देखते है जिसका नाम है गाय ये भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था ये दोनों अलग-अलग फ्लोर उबर एक की लिफ्ट में चड़ें गाय जेनिफर से मिलते उसे comfortable feel कराने के लिए जोक स्वगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाय ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तब ही अचानक से लिफ्ट बन हो जाती है लिफ्ट में इलेक्ट्रिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं कर रहा था इन्होंने अलाम विग्रा दभाने की कोशिश की पर कुछ भी वर्क नहीं कर रहा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरी को नोटिस किया कैमेरे में वे विगरा करते हैं पर दूसरी साइट पर कोई भी नहीं था ये फोन करकर किसी कहल मांग सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस लिफ में ये पाच दिनों के लिए ट्रैप्ट है फ्राइडे सैटरेडे संडे और दो दीन की छुट्टी थी गाय ने जेनिफर को कहा कि मैंने अभी-भी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस लिफ के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है जेनिफर ने कहा कि कभी-कभी ये लिफ्ट आवाज करती थी शायद इसी वज़े से स्टग हो गई है काय को अचानक से आईडाया कि लिफ्ट के उपर से ये एक्जिट हो सकते है हर लिफ्ट में एक्जिट होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी हाइट नहीं थी फिर वो छुक कर जेनिफर को उपर की सिलिंग चेक करने के लिए कहता है जेनिफर के चेक करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत ट्राय किया पर खुछ भी नहीं हुआ एक घंडा बीथ गया और जेनिफर रेलाइस करती है कि अब उसकी फ्लाइट उसने मिस कर दिया है वो गुसा होगे और सारी चीज़ों को गालिया देने लगके उसे बैस लगी थी तो गाय ने उसे अपनी बॉटल दिये जेनिफर उसका पानी पेने से मना कर दिया पर गाय ने कहा हमारे पास एक तो एक पानी है दूसरी वाइन की बॉटल अब तुम डिसाइड करो वो मजाग में कहता है वाइन की बॉटल ओपन करने के लिए मेरे पास ओपनर भी है जेनिफर ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पर ये दोनों बहुत अस्त है उसने विरबानी पी लिया था वो गाये को एक चॉकलेट डे दिया उसने कहा अब हमें सारी चीज़ एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ बर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते है अब इसके बाद और चार घंड़े बीट गए थे उसे पी करना था पर गाये के सामने इस तरी किसे टॉलेट करना है उसे अजीब लगता है गाये ने फिर उसे एक बॉटल दी कहा कि एक नैचरल चीज है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूडने के लिए गएती है और फिर टॉलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेप्ट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लीफ में जो ड्रॉइंग बनी थी उसी ड्रॉइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाय से बुछती है क्या तुम्हारी कोई भी गर्फेंड वेगराने है जो तुम अगर घर पर ना आओ तो पुलिस को कॉल करकर तुम्हारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे सप्राइस देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों रेलाइस करते हैं कि वो कितने सेम है गाय ने फिर वाइन की बॉटल खोल ली टाइम पास करने के लिए दोनों एक दूसरे की ड्राइंग बनाने लगते हैं गाय ने जनिफर की बहुत ही अच्छे से ड्राइंग बनाई थी है पर जनिफर उसके एक फनी से ड्राइंग बनाती है जनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो गहती है तुमने मेरी जो पिक्चर बनाई इसे में मेरी प्रोफाइल पिक्चर रहूंगी बाते करते करते खाने पर डिसकस करने लगे तुने भुगे थे तो जनिफर ने कहा कि सब्जेक्ट हम चेंज करते हैं अलग-अलग टॉपिक पर डिसकस करते हुआ एक दुसरे के पार्टनर के साथ क्रीजी स्टोरी ये बताने लग जाते है जनिफर गहती है कि एक बार में मेरे बॉइफ्रेंड के साथ लाबररी में इंटिमेट हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में हो गहता है कि मेरी एक कोवर कर थी हम एक बार ड्राइव पर गए थे वो इपर इंटिमेट हुए थे ये सब बताते हुए उसे जनिफर के लिए फिलिंग्स आगे जनिफर को भी इससे कोई भी प्रॉलम नहीं था फिरे दोनों यही पर इंटिमेट हो जाते है इंटिमेट होने के बाद गाई ने जनिफर से गा ये तुमारे प्यार में पढ़ सकता हूँ ये बाद जनिफर को बहुत ही अजीब लगी वो उससे गहती कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना चाहती थी गाई को इस बात में बहुत हर्ट कर दिया वो गहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुमें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचू थी एक दूसरे से बहुत ही दूर है ये सारा गाय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अचानक से गाय का बिहेवियर चेंज हो गया वो अपने मोबाइल में उसे CCTV फूटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुम्हें देखता हो तुम जब काम पर आती हो काम से जाती हो हर रोज में तुम्हें ही देखता रहता हो वो एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जुट कहा था किसी building में accountant है उसने convince किया कि सब कुछ मैंने plan किया था वो Jennifer के साथ एक दूसरे को जानने के लिए chance चाता था वो चाता था कि Jennifer उसे पहजाने इसी वाज़ेस उसने सब कुछ किया था वो अपने pocket से चावी निकालता है और लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उस पर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूंगे तुमने जो भी क्या इसके लिए तुम्हें भूगतना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बन कर दीkaar जेनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करने की कोशिश कर दिया पर गाये ने उसे पकड़ लिया जेनिफर स्ट्गल करते हुँ लिफ्ट की की को मार देती है और इस वज़े से तूट गई थी अब एक्चुल में इस लिफ्ट में फरस गये थे जैनिफर गुसा होकर अपने शू से गाय को unconscious कर देती है उसे चेक करने के लिए आई पर गाय conscious था उसे भी मार कर बेहोश कर देता है जनिफर के होश में आने के बाद गाय उसे कहता है एक बहुत ही अच्छा प्लान था यहाँ लिफ में हमारी बीच में कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं था तो हमें एक दूसरे को जान पाए practically हमारी पूरी relationship इस लिफ में हो गए हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और break up भी हो गया जनिफर अब भी बहुत गुस्सा थी उसने अपने फियांसे के लिए जो gift लाया था कि गाय ने चेक किया इसमें एक अच्छा-चा शर्ट है जो गाय पहन लेता है गाय के बास भी एक gift है जिसमें सीगार, lighter और एक cutter है गुस्से में गाय ने lift का एक light तोड़ दिया फिर उसे idea आता है कि या light बदलने के लिए कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के bottle से उसने छट पर मार कर उसे खोल लिया वो जैनिवर से कहता है कि तुम मुझे support दो, मैं उपर जाकर इस lift को खोल दूँगा जैनिवर उस पर believe नहीं करती, कहती है कि मैं उपर जाती हूँ मेरा wait कम है और मैं जल्दी से तुम्हे open कर दूँगी गाई को उस पर शक आने लग गया था, पर उसे जो बात सुननी थी, यही जैनिवर ने कहीं वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा time spent किया, मैं तुम्हें धोका क्यों दूँगी गाई भी फिर उसे help करने के लिए मान जाता है, और जैनिवर उपर आके उपर आने के बाद जैनिवर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टब हो जाता है, वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले, उससे एक रस्सी बना कर उपर वो आ जाता है जैनिवर ज़रा जादा उपर चली गई थी, वो डोर को पकड़ने वाली थी तब ही नीचे से गाय आया और उससे पकड़ कर फिर से लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे, गाय अनकॉंशिस हो गया और जैनिवर होश में आ गई लिफ्ट तैस नेच थी, तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बनाने की कुशिश की गाय को होशाने के बाद हो गयता है, ये सब वर्क नहीं करेगा हमने बचाने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जैनिवर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुम्हें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोट में जुटी सावित नहीं हो सकती तुम मैटकोस ने का तुम सब कुछ अभ कनफेस कर दो अगर गाय ने ऐसा नहीं किया तो जैनिवर उसे बहुती बुरी तरीके से हट करने वाली थी गाय फिर सारी चीज़े कनफेस कर देता है जैनिफर फाइनल उसे पुछती है तुमने यह सब किया क्यों? गाय क्याता है कि मैं हर रोज तुम्हें देखता था तुम बहुत दी ब्यूटिफूल थी पर मैं एक सिकुरिटी गार्ड हो इस वज़े से मैं कभी भी तुम्हें अप्रोश नहीं कर पाता मैं हमेरे चासे सिकुरिटी गार्ड नहीं था मैं एक्चुल में एक अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुम्हें बताई थी कि कार में मेरी कोवर कर के साथ मैं इंटिमेट हो रहा था तब ही उसका एक्सिडन्ट हो गया उस पर चार्जेस लगे पर गाय के पास बहुत सारे पैसे थे तो सिक्स मन्स में वो बाहर आ गया पर बाहर आने के बाद उसे कोई भी काम नहीं मिलता था स्लोली स्लोली उसके फाइनाशल सिचुएशन खराब हो गे और उसे सिक्रिटी गार्ड का काम करना पड़ा वो जैनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी ओल लाइफ को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान किया निक्सिन में हम देखते है कि मैट के साथ काम करने वाला सिक्रिटी गार्ड ये अपनी गर्ल्फरेंड को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुट्टी ली थी वो वापस आने नहीं वाला था पर गर्ल्फरेंड को यहाँ लेकर आया वो नोडिस करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है उसने कैमेरे में जैनिफर और गाय को लिफ में देखा वो जल्दी से उनकी हेल्फ करने के लिए पहुश गया फ्रेंड आया और लिफ को ओपन करने की कोशिश करता है पर यह सिर्फ थोड़ी सी ओपन हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस आता है तभी गाय जैनिफर पर हमला करकर उसे बेहुश कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने मैट को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे हेल्प की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तभी गाय ने लिफ को चालू करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी बाड़ी रख देता है जैनिफर को ले जाकर अपनी गाड़ी की ट्रंग में डाल दिया नीचे आकर उसने शावर लिया, कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने फ्रेंड की गल्फरेंड को उसने नोटिस किया वो उसके बॉइफरेंड के बारे में उसे पुछती है तो गाए ने कहा कि वो तो चला गया गल्फरेंड ज़रा सस्पिशेस होकर यहां से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार डालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो लेकर गया वो थ्रेश कैन में पेट्रोल वेकरा डाल कर जेनिफर की बॉड़ी को जला देने वाला था वो जब ड्रंक खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर वो हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैठ गई और आगे चलीगे उसने पीछे देखा तो गाए अभी जिन्दा था वो बहुत ज़्यादा गुसा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला गाए को इडेश बिट में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डाल दिया इसे के साथ ये मूवी एंड हो गए अगर आपको ये वीडियो अचलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आते रहे तो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमी मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये